उत्तर प्रदेश अब उत्तम प्रदेश बनने की राह में आगे बढ़ चुका है। इसी को लेकर आज संगठन के चुनावों पर भी चर्चा चलने वाली है, जिस पर ज्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री ठाकुर रघुराज सिंह। एक बार फिर से बूथ जिले मंडल को मजबूत करने की कवायद शुरू हो चुकी है। उत्तर प्रदेश में सुनील बंसल के हाथों में पूरा दामोदर सौंपा गया है। ऐसे में जिले मंडल और बूथ की अगर मैं बात करूँ तो क्या लगता है मजबूती से राह कितनी आसान होगी?
भावना जी, भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक तीन वर्ष में सक्रिय सदस्य बनते हैं, साधारण सदस्य बनते हैं। एक प्रक्रिया है लोकतांत्रिक संगठन के माध्यम से हम लोग मंडल अध्यक्ष का चुनाव करते हैं, मंडल अध्यक्ष के बाद जिला अध्यक्ष का चुनाव करते हैं, जिला अध्यक्ष के बाद हम प्रदेश अध्यक्ष का करते हैं, प्रदेश अध्यक्ष के बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष का। हमारी एक प्रक्रिया है स्वतंत्र लोकतंत्र, स्वस्थ लोकतंत्र के लिए ये प्रक्रिया बहुत आवश्यक है। इसलिए बाकी दलों में तो किसी को घोषित पहले ही कर देते हैं, यही बनेंगे, वो बनेंगे, वो बनेंगे। हमारे यहाँ कोई ऐसा तय नहीं होता। हमारे यहाँ संगठन के चुनाव प्रभारी तय करते हैं कौन इस लायक है, कौन इस लायक नहीं है।
चलिए ठीक है, ये तो रहा बसपा पर पलटवार। अब जरा बात कर ली जाए Congress की। सीधा आरोप प्रियंका जो है गांधी वाड्रा ने लगाया है कि अगर हम अर्थव्यवस्था को समझे तो सरकार अर्थव्यवस्था का भोंपू बजाती है, लेकिन अभी की अगर हालत देखें तो मंदी के स्तर पर देश पहुँच चुका है।
देखिए, विश्व में मंदी का दौर चल रहा है, लेकिन हमारे यहाँ अभी अभी आपके छः महीने पहले अठारह का जीडीपी ग्रोथ रेट था, लेकिन ये अप एंड डाउन होता है क्योंकि विश्व में अप एंड डाउन की परिस्थितियाँ हैं। लेकिन सोनिया जी के समय में और मनमोहन जी के समय में भारत की क्या स्थिति थी, आज आप देख रहे हैं कि आज पाकिस्तान हर जगह सिर्फ ऐसे पटक रहा है, लेकिन कहीं सहयोग नहीं मिल रहा। नहीं तो पहले ये लोग इतने डरते थे, आज देख रहे हैं धारा 370 के विषय में आ, जो अनुच्छेद 370 है वो समाप्त कर दिया और देखिए दो प्रदेश बना दिए केंद्र शासित। ये ऐसा कोई कर सकता था? क्योंकि कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है।
अखिलेश यादव की राजनीति को समझने की कोशिश करें, उनका साफ तौर पर कहना है तो जब उत्तर प्रदेश का नाम लिया जाता है तो हत्या प्रदेश वो बन चुका है, कानून व्यवस्था पूरी तरीके से बिगड़ चुकी है। रामपुर की बात की जाए तो रामपुर के एसएसपी को परमिशन दे दी गई है और इस तरीके की परमिशन दी गई है कि वो आजम खां के पीछे पड़ चुके हैं। आपको लगता है कि इस तरीके के बयान वाकई में ही कहीं ना कहीं सार्थकता रखते हैं?
ऐसा नहीं है, आप जै, आपका जैसा कहना है कि रामपुर में एसएसपी को उनके पीछे लगा दिया है, ऐसा नहीं है। देखिए, उन्होंने वहाँ उसमें ये भी अच्छा है, ईश्वर की दया से आप लोगों के माध्यम से मैं कहना चाहूँगा, उसमें 26 किसान हैं, 26 में 23 मुसलमान हैं और 3 हिंदू हैं। ये भी बहुत बढ़िया हमारे लिए, नहीं तो बाकी सारे हिंदू होते जिनकी ज़मीन कब्जा कर ली थी आजम खान खा, खान जी ने, तो ये हम पे आरोप लगता है कि हिंदू बात फैला रहे हैं। आज कम से कम वो मुसलमान खड़े हुए हैं इनके विरोध में, तो पूरा देश देख रहा है।
शुक्रिया सर R9TV से खास बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ ठाकुर रघुराज सिंह, जिनका साफ तौर पर कहना है कि BJP सबका साथ, सबका विकास और सबके विश्वास पर चलती है। लेकिन ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि अखिलेश यादव के द्वारा लगाए गए आरोप कितने सच है या फिर कितने झूठ। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं भावना, R9TV Delhi.